नाजिन हमारे प्यारी रबे करीम अला सुभानों ताला ने कानत में बहुत से अजीब और गरीब चीजें बनाई हैं जिनको देखकर इंसान के अकल तंग रह जाती है और इसी तरह ही इनसानों ने भी अला साला की रजा से कई ऐसी चीजें बनाई है जिनको देखकर ये यकीन करपाना बहुत मुश्किल है कि ये इनसानों के हाथों के बने हुए अजूबे है और इन्ही अजूबों में से एक है एहराम मिसर एहराम मिसर उस वक्त अमीर किया गया जब मिसर दुन्या की एक अमीर तरीन और ताकत पर तहजीबों में से एक था हास तोर पर इहराम गीजा बड़े प्रमानों पर बनने वाले ये इहराम कदीम मिसरी मौशे की अनोखी रवायत की अकासी करते नजर आते हैं जो फिरोन बादशाहों ने अदा की थी अगरचा ये पारा मिर्स पुरानी सलतनत के अगास से लेकर चोती सदी एसवी में टॉली मिक जमाने के ईहतताम तक तमीर किये गए थे ले तिन इहरामदी चोटी तीसरी सलतनत के आहर से शुरू होई थी और तकरीबन छटे तक चारी रही पुरानी सर्दिनक के तीसरे और जोते हांदानों की हकूमत के दुरान मिसर ने जबर्दस्त मौशी हुशाली और इस्तेहकाम का लुद्फ उठाया फिरोन बादशाहों ने मिसरी मौशरे में एक अनोखा ही मुकाम बना रखा था हयाल किया जाता था कि देवताओं की तरफ से फिरोन बादशाहों को इंसान और देवताओं का मिला जुला वजूद दिया गया था और साथ ही ये भी कि उन्हें देवताओं की तरफ से जमین पर अपने सालस की हसीयत से हितमत के लिए मुन्तहिप किया गया था इसके बज़ा से हर एक लिए जरूरी था कि बादशा की मौत के बाद भी उसकी एसमत को बरकरा रखा जाए इसके बाद दूसरा फिरोनाया यानि होरस जो बादश की शकल में एक देफता समझा जाता था उसने सूरज देफतारा की हसियत से बहुत सी हिद्मात सरंजाम दी क्या आप जानते हैं कि एहराम के हमवार जाविये जो कि सूरज की किर्णों की अलामत है और इसको बादशाहों की रूहों को जन्नत में जाने देफताओं से मिलने और हास तोर पर सूरज देफतारा की हिद्मत में पेश होने के लिए डिजाइन किया गया था कदीम मिस्री यही यकीन रखते थे कि जब बादशाह मर चाता है तो इसकी रूख का एक हिसा जिसे का कहा जाता था उसके जिसम के साथ रहना चाहिए इसकी रूख की देखवाल के लिए लाश को महफूज रखना जरूरी समझा चाता था तो उन्होंने बादशाहों की लाशों को ममी फाइट करना शुरू कर दिया इसके साथ वो लोग बादशाहों की चीज़ों को भी दफन कर देते थे जिसमें सोने के बर्तन, खाना और फरनीचर वगेरा शामिल था 2950 कबल मसीर में शाही मकबरों को चटान में नक्षिया जाता था हमवार मुस्तथील साहत वाली ये चट जिसे मुस्तवास कहा जाता था इहरामों का पेश हैमा थी मिसर में सबसे कदीम इहराम 2630 कबल मसीर के करीम शाही हंदन के बादशा जोजर के लिए तामीर किया गया था जो अब स्टेप पारामिट के नाम से जाना जाता है अब अगर इहराम के ममार के बारे में बात की जाए जिसका नाम इम होटब था जो एक पुजारी होने के साथ साथ एक हकीम भी था इम होटब को मसनिफों पादरियों और मौालिचों का सरपरस समझा जाता था जोजर के 20 सारा दोरे हकूमत के दुरान इहराम के ममारों ने पत्थरों के 6 स्टेप्स को तश्कील दिया जो बिलाहर 62 मीटर की उन्चाई को पहुंच गए ये उस वक्त की सबसे उन्ची अमारत थी स्टेप पारामिट को इसके आस पास के पिचीदा सेहनों मंदिरों और मिजारों ने घेर रखा था जहां जोजर अपने बात की जिंदगी से लुस्त फंदोस हो सकता था अब बात आती है दिग्रेट पारामिट की जो के जदीद कारा में दरियाए नील के मगर भी किनारे पर वाक्या है गीजा का सबसे पुराना और बड़ा इहराम जो दिग्रेट पारामिट के नाम से जाना जाता है सेवन वेंडर्स आफ एंचिंट वर्ल्ड में से बच जाने वाहिद इहराम है गीजा का दन्यानी इहराम होफू के बेटे फिरोन हफरी के लिए 2532 ता 2558 कबल मसी में बनाया गया था यह इहराम गीजा का दूसरा बलंदरी इहराम है और इसमें फिरोन हफरी का मकबरा भी मजूद है हफरी के इहराम कुंपलेक्स की अनुखी हसूसियत क्रेट स्पिंक्स की थी जिसमे एक गार्डियन का मुझस्मा था इस मुझस्मे में एक इनसान के सर के साथ शियर के जिसम को चुने के पथर में तराशा गया था यह मुझस्मा कदीम दुनिया का सबसे बड़ा मुझस्मा था जो के 240 फुट लंबा और 66 फुट उंचा है रीजा का जुनूबी इहराम फिरोन हफरी के बेटे में कावरी के लिए 25-3 ता 25-32 कबरमसी में बनाया गया था यह इहराम तीनों इहरामों में सबसे चोटा इहराम है जो के पांच में और च्टे हांधानों की दूरे हकोमत के दिरम्यान तमीर किया गया अब अगर हम जानें कि यह इहराम किसने बनाए थे तो तारीख के कुछ इसों से ये पता चलता है कि ये इहराम गुलामों और गेर मुल्कियों से जबरी तोर पर बनवाए गए थे लेकिन इलाके से मिलने वाले इनसानी धांचे ये बताते हैं कि ये मस्दूर शायद मिसर के जर्ए मस्दूर थे जो दर्याए नील में तुग्यानी के दुरान इहराम पर काम करते थे फिरोन होफू के ग्रेट पारामिट की तामीर के लिए तकरीबन 23 लाक पत्थर के ब्लॉक्स को काटना, मुन्तगिल करना और जमा करना पड़ा और रोस्तन एथ ब्लॉक धाई टन का था कदीम युनानी मौरह हिरोडोटस ने लिखा है कि इसके तामीर में 20 साल लगे और तकरीबन 1 लाक मजदूरों की जरूरत पड़ी लेकिन सारे कदीमा से मिलने वाले शवाहिद से ये पता चलता है कि मुम्किना दोर पर मजदूरों की तदाद 20,000 के लगभग रही होगी पांच में और छटी सर्दिनतों के दुरान इहराम तमीर होते ही चले गए लेकिन बादचाहों के ताकत और दोलत में कमी के साथ साथी इन इहरामों की तामीर और मैयार में भी कमी वाक्या हुई पुरानी बादचाहत के इहराम में बादचाह उनास के दोर के आगाज से इहराम बनाने वाले ममारों ने तत्वीन हाना की दिवार और बादशाओ के दोरे हकूमत ने होने वाले वाकियत की तहरीरी किताबे लिखना शुरू कर दी इहराम इन तहरीरों के नामों से जाना जाता है ये कदीम मिसर के मशुर मजभी मुरकब के तोर पर जाना जाता है अजीम इहराम बनाने वाले बादशाहों में से आखरी छटे हांदान का दूसरा बादशा पैपिटू था जो एक नुजवान की हसियत से इक्तिदार में आया और इसने चुरन्वे साल हकूमत की इसकी हुक्मरानी के वक्त से कदीम सल्टनत की हुशाली कम होती जा रही थी और इंतजामिय उहतेदारों की ताकत में इजाफा होने हो था और इसके साथ ही फिरोन ने अपनी असल हसियत को खो दिया पैपी टू का इहराम सक्रा में है जो इसने अपने दोरे इक्तिदार के दुरां 30 सान में मुकमल किया जो के कदीम इहरामों के मकाबले में छोटा और 172 फुटका था पैपी की मौत के साथ ही मुमलिकत और मरकेजी हकूमत अमली तोर पर बिखर गई और मिसर एक हंगामा है इस मरहले में ताहिल हो गया जिसको फर्स्ट इंटरमीडियर्ट पीरिट कहा जाता है बाद में बारवे हांदन के बादशाह मीडल किंडम के मरहले के दुरान इहराम में वापिस आए कदीम और जदीद दोनों अदवार में डाकों और लुटेरों ने मिसर के एहराम से कदीम लाशें उनके साथ दफन समान और साथ ही बिरूनी समान भी लूट लिया है हमवार सफेद चुने के पत्थर के हट जाने की वज़ा से एहराम अब अपनी हगी की उजाई तक नहीं पहुंच पाते मिसाल के दोर पर होफू एहराम की मुझूदा इंजाई 451 है बहरहाल लाखों लोग हर साल इन एहरामों को देखने आते हैं जो इनकी शांदर असमत और मिसर के भरपूर और शांदर मासी का अक्स है झाल